सो, दोस्तों जो ट्रेडर stock market में बहुत सारा पैसा कमाते हैं ऐसा नहीं है कि उन्होंने पहले दिन ही लाखों रुपए लगा के trading स्टार्ट कर दी। आप जब भी trading स्टार्ट करो एक छोटी अमाउंट से स्टार्ट करो ताकि धीरे धीरे से आपका अगर प्रॉफिट बढ़ता है प्रॉफिट आपका एकुमुलेट होता है आपके रिटर्न्स एकुमुलेट हो रहे हैं पैसा आपके पास इकट्ठा हो रहा है उसके बाद आपका रिस्क एपिटाइट भी बढ़ना शुरू हो जाएगा। Stock market में हमें ये डर लगता है अगर रिस्क लेते हैं ये डर लगता है कि कहीं stock market अगर गिर जाएगी क्रैश हो जाएगा तो हमारा बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो बड़ा नुकसान होने ही ना दो। बड़ा नुकसान कैसे नहीं होगा अगर आप stocks की जो पोजीशन साइजिंग है पहले से ही स्टार्टिंग में कम रखते हो। तो बहुत सिंपल से बहुत बेसिक से स्टार्ट करो, एक strategy पकड़ लो जिस strategy में आप मास्टरी करो और उसी strategy को आप एंड तक चलाओ, क्योंकि strategies बहुत अच्छी अच्छी strategies हैं पर हम एक्चुअली चेंज करते रहते हैं। एक strategy में trading की उसके बाद दूसरी में चले गए। एक strategy को पकड़ लो, उस strategy में trading करो और अपनी पोजीशन साइजिंग बहुत कम से स्टार्ट करो, धीरे धीरे से आप अपना रिस्क बढ़ाओ, बहुत एकदम से मत बढ़ाओ। जब भी मार्केट अगर क्रैश होगी, मान लो जब भी मार्केट क्रैश होती है उस समय आपका रिस्क एपिटाइट पहले से ही आपको पता होगा कि कितना आपका लॉस हो सकता है, आपने कहाँ लॉस बुक करना है। तो जैसे कि आपने टाइटल देख लिया होगा कि हम बात करने जा रहे हैं swing trading के ऊपर, और swing trading एक्चुअली अगर हम सारी ट्रेडिंग्स देखें तो swing trading और intraday trading ये दो मोस्ट पॉपुलर ट्रेडिंग्स हैं। अब intraday trading एक्चुअली बहुत रिस्की होती है, मुश्किल भी ज़्यादा होती है, उसमें टाइम भी ज़्यादा चाहिए होता है। पर swing trading जो है मच मोर सिंपल होती है। अगर इसमें हम एक लॉजिक को, एक strategy को पकड़ लेते हैं, जैसे मैंने बताया उसमें मास्टरी कर लेते हैं, उसके बाद swing trading करनी मच मोर सिंपलर है। बस सबको डर ये लगता है कि यार swing trading अगर करते हैं उसके बाद अगर अगले दिन गैप डाउन हो गया तो क्या होगा, हमारा नुकसान हो जाएगा। देखो stock market में अगर आपने trading करनी है, आपने पैसा कमाना है, तो पहले तो आप ये मान लो कि stock market में लॉसेज और प्रॉफिट साथ साथ चलते हैं। बात यह है कि जो लॉसेज हैं उनको हमें लिमिट करना होता है, हमें एक लिमिट तक ही लॉस लेना होता है। अब लॉस को लिमिट करने के दो तरीके होते हैं। एक तो तरीका ये है स्टॉप लॉस लगाओ, लेकिन स्टॉप लॉस जो होता है आप मार्केट आवर्स में ही लगा सकते हो। अगले दिन अगर गैप डाउन ही हो गया तो स्टॉप लॉस कैसे काम करेगा। पर एक्चुअली इसमें ये होता है कि आप साथ में पोजीशन साइजिंग भी अपने कंट्रोल करो। अगर आप अपनी पोजीशन साइजिंग कंट्रोल करते हो तो भी आपका लॉस एक लिमिट के अंदर होता है। तो इन चीजों का ध्यान रख के आप swing trading कर सकते हो। और swing trading एक्चुअली जो ट्रेडर्स नहीं बनना चाहते, जो फुल टाइम ट्रेडर्स नहीं बनना चाहते, उनके लिए swing trading सबसे काम की चीज है। अब मैं इस पूरे वीडियो को बहुत सिंप्लीफाई करके एक strategy आपको बताना चाहता हूँ जो सबसे सिंपल और सबसे कॉमन strategy है और सबसे सक्सेसफुल strategy मैं कहूँगा कि swing trading की वही है। और इसमें fundamental कॉन्सेप्ट क्या है, देखो सारे जो stocks हैं वो ऊपर ही जाना चाहते हैं, अल्टीमेटली सब stocks ने ऊपर ही जाना है, बढ़ना ही है। बिकॉज जो भी कंपनीज हैं उन stocks के पीछे वो कंपनी इसलिए बैठी हैं कि वो पैसा कमाना है, उन्होंने प्रॉफिट कमाना है, उन्होंने आगे बढ़ना है, प्रोग्रेस करनी है, उन्होंने परफॉर्म करना है और उन्होंने एक्सपेंड करना है। ये सारी चीजें उन्होंने करनी है, ये उनका फंक्शन है, इस पर्पज के लिए वो बैठे हैं और काम कर रहे हैं। तो अगर वो ये सब कर रहे हैं तो उसके बाद द रिजल्ट इज कि जो stock market है वहां पर पैसा जो है, डिमांड है, उन्हीं stocks में आती है जो stocks के अंडरलाइंग कंपनीज परफॉर्म कर रही हैं।
ठीक है? तो इसलिए वो stocks ने बढ़ना ही बढ़ना है। तो जिन stocks ने गिरना है, जो अंडर परफॉर्म कर रही हैं, वो धीरे धीरे वो खत्म हो जाती हैं। पर ओवरऑल जो stocks ब्रेकआउट दे रहे हैं, जो ऊपर जाना चाहते हैं, जो रेजिस्टेंसेस अपने ब्रेक कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनमें बाइंग ज़्यादा आ रही है। ठीक है? तो हम इस कॉन्सेप्ट को मान के हमने कैश में trading करनी है, सबसे सिंपल स्टार्टिंग करनी है, जो कोई फ्यूचर्स में नहीं करना, कुछ options में नहीं करना, सिंपल कैश में trading करनी है, जो फ़र्स्ट चीज आप करना चाहिए आपको swing trading में। और बहुत सिंपल है, आपको सारा कुछ मैं बहुत ही एक सिंपल लैंग्वेज में बताने वाला हूं और आपको समझ आएगा। तो जल्दी से अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो swing trading के पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट ये है कि जो stocks हैं वो स्विंग्स में ही मूव करते हैं। stocks जनरली अगर ऊपर भी जाना हो तो ऊपर जा रहे हैं, फिर नीचे आ रहे हैं, हायर हाईज हायर लोज बना रहे हैं। अगर नीचे जाना हो तो लोअर लोज लोअर हाईज बना रहे हैं। मतलब एक स्विंग की तरह मूवमेंट होती है। जैसे ऊपर स्टॉक जा रहे हैं, ऐसे ऊपर जा रहे होते हैं stocks, अगर नीचे गिर रहे होते हैं तो ऐसे गिर रहे होते हैं। तो कभी भी स्ट्रेट लाइन में stocks की मूवमेंट नहीं होती। तो कॉन्सेप्ट यहाँ से लेके आते हैं कि swing trading क्या होता है। swing trading में हमें इस तरह से लोअर लोज लोअर हाईज या अपर हाईज अपर लोज ये सब चूज करने हैं और जहां पर हमने इनपुट करना है, ट्रेड एंटर करना है, जहां पर हमने ट्रेड एग्जिट करना है। अब देखते हैं, हमने जो आज एक लॉजिक समझने जा रहे हैं वो सबसे सिंपल लॉजिक है swing trading करने का। अगर हमने swing trading करनी है, हमने कोई स्टॉक खरीदना है, हमने कब खरीदना है वो स्टॉक और उसके बाद हमें बेचना कब है, ठीक है। हमने दिन में सिर्फ 10-15 मिनट लगाने हैं स्टॉक ढूंढने के लिए कि कौन सा स्टॉक हमने खरीदना है, और वो खरीदने के बाद हमारा काम खत्म हो जाता है। उसके बाद हमारे पास स्टॉप लॉस एक होता है जो हमने नोट करना है, क्योंकि ये swing trading है, इसमें स्टॉप लॉस आप लगा के नहीं रख सकते हो ब्रोकर में। अगर आपको लगाना भी है तो आप जीटीटी ऑर्डर लगा सकते हो stop loss, that is one way, और जो कि कई ब्रोकर सपोर्ट करते हैं। तो अब कॉन्सेप्ट ये है कि swing trading में आपको जो स्टॉक आप खरीदते हो या ETF आप खरीदते हो उसको आपको जनरली जरूरत पड़ जाती है कुछ दिनों तक, कुछ वीक्स तक या कुछ मंथ्स तक रखने की, जिससे उस स्टॉक के जो टारगेट है वो अचीव करने के लिए एक प्रॉपर टाइम मिलता है। तो इस तरह के जो ट्रेड्स हैं हमने सिर्फ डेली टाइम फ्रेम में चूज करने होते हैं। तो डेली टाइम फ्रेम में अगर हम देखते हैं तो हमें एक ओवरऑल पिक्चर मिलती है उस स्टॉक की। हमने देखना क्या है, जैसे हमने कोई स्टॉक चूज करना है, सबसे पहली चीज क्या देखनी है, जो स्टॉक इस तरह से चल रहे हैं इनको कहते हैं ये stocks कंसोलिडेट कर रहे हैं। कंसोलिडेट मीन्स ये स्टॉक एक रेंज के अंदर है, ठीक है, ये एक रेंज है, ये रेंज के अंदर ये स्टॉक मूव कर रहे हैं और इन्होंने ब्रेकआउट देना है। अब हमने कौन सा ब्रेकआउट कैच करना है, हमने वो ब्रेकआउट कैच करना है जो कि ये ऊपर की तरफ देंगे। अब ऊपर की तरफ ये ब्रेकआउट क्यों देते हैं, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है। देखो, जब भी ये स्टॉक ऊपर गया, यहाँ आके सेलिंग आ गई, आप देख रहे हो, यहाँ आके सेलिंग आ गई, फिर दोबारा ऊपर गया, यहाँ आके फिर सेलिंग आ गई, फिर नीचे आ गया, ठीक है। अब ये सेलिंग जो बार बार आ रही है, क्यों आ रही है? क्योंकि कुछ लोगों ने जिन्होंने stocks होल्ड करके रखे हुए हैं, उन लोगों ने एक टारगेट रखा हुआ है कि यहाँ पर टारगेट आएगा तो हम अपने स्टॉक सेल कर देंगे। तो जब ये टारगेट आता है वो लोग अपने स्टॉक सेल कर देते हैं, तो दोबारा से मार्केट नीचे आ जाती है। इस तरह से अब इस सिचुएशन में जब दोबारा ये स्टॉक वहां तक पहुंचा तो कुछ लोगों ने जो पहले से रखे हुए थे, जिन्होंने सेल कर दिए, अब और कम क्वांटिटी रह जाएगी जो सेल करने वाली है। इसलिए यहाँ जब सेकंड टाइम ये आएगा तो ये जो रेजिस्टेंस बन रहा है, जो आप ये देख रहे हो ये रेजिस्टेंस है, ये जो रेजिस्टेंस बन रहा है ये वीक हो जाएगा पहले से, ठीक है। तो एक कॉन्सेप्ट है swing trading का, जो fundamental कॉन्सेप्ट हमें यूज करना है वो ये है कि जब भी कोई रेजिस्टेंस बार बार टच होता है, बार बार उस रेजिस्टेंस को तोड़ने की कोशिश कोई स्टॉक करता है, तो वो रेजिस्टेंस वीक हो जाता है। तो एवरी टाइम, अब यहाँ पर ये रेजिस्टेंस फर्स्ट टाइम इसको तोड़ने की कोशिश की, यहाँ पे सेकंड टाइम तोड़ने की कोशिश की, और यहाँ पर दोबारा ये स्टॉक का प्राइस नीचे आ गया, रेजिस्टेंस को तोड़ नहीं पाया। क्यों नहीं तोड़ पाया? क्योंकि अभी भी कुछ सेलर्स थे वहां पे जिन्होंने वो स्टॉक को सेल करना था, जिनका टारगेट अचीव हो गया था, वो अपना stocks वहां पे या ETF सेल करना चाहते थे, तो उन्होंने वहां पर सेल कर दिया, इसलिए स्टॉक प्राइस दोबारा से नीचे आ गया। अब आप देखो थर्ड टाइम यहाँ जब वो आया, जो इसकी सपोर्ट है, ये इसकी सपोर्ट है, ठीक है। सपोर्ट मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर ये स्टॉक इस रेंज में बार बार आके वापस ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो ये इसकी अभी सपोर्ट बनी हुई है। अब ये जब वापस सपोर्ट पे आया तो उसके बाद दोबारा बाइंग आई और फिर ये ऊपर गया, और इस बार क्योंकि काफी बार रेजिस्टेंस को ब्रेक करने की कोशिश हो चुकी है और हमने देखा कि इस बार ये रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट क्या है कि जब भी कोई स्टॉक रेंज बाउंड तक चल रहा होता है, अब डेली टाइम फ्रेम अगर हम देखते हैं तो डेली टाइम फ्रेम में इसका मतलब ये है कि कोई स्टॉक फ्यू मंथ्स तक, या हो सकता है एक साल या दो साल तक भी हो सकता है कि कोई स्टॉक लंबे टाइम तक एक रेंज में ही चल रहा है, और उसके बाद वो स्टॉक जब रेजिस्टेंस को बार बार ब्रेक करने की कोशिश करता है, रेजिस्टेंस वीक होता जाता है, तो एक टाइम ऐसा आता है जब ये स्टॉक उसको ब्रेकआउट कर देता है। अब जब ये ब्रेकआउट करता है, अब हमारे पास एक तो ऑप्शन है कि हम इसी समय बाय कर ले, पर रिस्क क्या होता है, अगर आप यहाँ पर इस स्टॉक को बाय कर लेते हो ये सोच के कि चलो अब ये ब्रेकआउट हो गया, रेजिस्टेंस को तोड़ दिया, अब ये स्टॉक ऊपर जाएगा, पर यहाँ पर ये रिस्क रहता है कि हमें नहीं पता, हो सकता है ये ब्रेकआउट फॉल्स ब्रेकआउट हो, ठीक है, हो सकता है यहाँ पर जाने के बाद स्टॉक फिर वापस नीचे आ जाए, ठीक है, तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। तो हमें एक और कंफर्मेशन चाहिए, हमें कुछ कंफर्मेशन ऐसी चाहिए जिससे हमें ये श्योर हो जाए कि ये बहुत ज्यादा चांसेस है कि अब ये स्टॉक ब्रेकआउट ही देगा। अब होता क्या है जनरली, जनरली क्या होता है, जब ऐसा पॉइंट आता है, जब ये स्टॉक यहाँ पर आकर ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पर आके दोबारा सेलिंग आती है, कई बार ऐसे होता है, हमेशा तो नहीं होता पर कई बार ऐसे होता है कि यहाँ पर दोबारा सेलिंग आती है। यहाँ पर वो कुछ जो ऐसे सेलर्स रह गए थे, थोड़े से सेलर्स रह गए थे, वो थोड़े से सेलर्स सेलिंग करते हैं। अब यहाँ पर फर्क ये है कि यहाँ बायर्स ज्यादा हो चुके हैं, बायर्स बहुत ज्यादा हो चुके हैं और सेलर्स थोड़े से रह चुके हैं। वो जो थोड़े से सेलर्स हैं वो यहाँ पर सेलिंग करते हैं। जब ये लोग सेलिंग करते हैं तो ये इतनी सेलिंग नहीं कर पाते और यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस लाइन थी, ये लाइन सपोर्ट लाइन बन जाती है। अब ये लाइन रेजिस्टेंस लाइन नहीं रहती, अब ये सपोर्ट लाइन बन जाती है। इसलिए यहाँ पर वापस से सपोर्ट मिलती है और स्टॉक वापस से यहाँ से ऊपर उठता है। तो इस चीज को हम जो कहते हैं ना, इसके लिए एक टर्म यूज होती है, ये रीटेस्ट हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर ये रीटेस्ट हो रहा है, ये सपोर्ट रीटेस्ट हो रही है। तो ये जब रीटेस्ट होती है उसके बाद हमने बाइंग करनी है, ये हमें कंफर्मेशन मिल जाती है। तो ये कंफर्मेशन आप याद कर लो कि आपको ये कंफर्मेशन चाहिए कि जब ये कंफर्मेशन मिल जाती है तब ही आपने बाइंग करनी है। अब ये कंफर्मेशन कैसे मिलेगी, जो ये इसका हाई है, जो पहले हाई बना है, ये हाई जब ब्रेक होता है तब आपने इसमें एंटर कर लेना है। स्टॉप लॉस कौन सा लगाना है, आप स्टॉप लॉस ये जो अब सपोर्ट लाइन बन गई है इससे थोड़ा सा नीचे अब आप स्टॉप लॉस अपना बना सकते हो। तो इस तरह से ही आप, आप ट्रेड ले सकते हो। और इस ट्रेड को अगर आप बार बार करते हो, आप एक प्रैक्टिस करते हो, इसको कैसे करना है, आपको जब भी आपको स्टार्ट करनी है, स्ट्रेटजी सीखनी है, तो पहले आपको क्या करना है, पहले आपको ऐसे stocks देखने हैं जहां पर ऐसे ब्रेकआउट हुए हैं पास्ट में, ठीक है, ऐसे देखने हैं। अब आप ये कहाँ से देखोगे वो मैं आपको सारा कुछ बताने वाला हूँ। और फ्यूचर में आपको ऐसे stocks ढूंढने हैं जहां पर ब्रेकआउट हो सकता है, वो सारा कुछ मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे कैसे आपको ये मिलेंगे stocks. क्योंकि देखो स्ट्रेटजी तो सीख ली, एक चीज है, स्ट्रेटजी में प्रैक्टिस हमें करने के लिए stocks चाहिए, वो हमारे पास आ नहीं रहे, हमें stock selection कैसे करनी है हमें वो देखना है, और हमें थोड़ा बैक टेस्टिंग करके कॉन्फिडेंस भी चाहिए कि हमें पास्ट में देखना है कि ये कैसे हुआ था, क्या जब ये हो रहा था तो तब ऐसे प्रॉफिट हुए थे कि नहीं हुए थे, ठीक है। तो ये करने से पहले, स्टार्ट करने से पहले एक और चीज है टारगेट। हमें ये भी पता होना चाहिए कि हम जब भी कोई स्टॉक खरीदते हैं तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि हमें उसका प्रॉफिट बुक कब करना है, बिकॉज ये हम trading कर रहे हैं, investment नहीं कर रहे हैं। अगर आप investment करते हो, investment में क्या होता है, अगर कोई स्टॉक नीचे गिर जाता है या कोई ETF नीचे गिर जाता है, आपको लग रहा है कि इसमें fundamental स्ट्रांग है, आप उसमें एवरेज कर लेते हो। लेकिन जब आप trading करते हो तो आप एवरेजिंग नहीं करते, क्योंकि trading में आपने स्ट्रेटजी के हिसाब से ही चलना है। अगर आप डिसिप्लिन फॉलो नहीं कर रहे किसी भी trading में तो आप बहुत जल्दी मार्केट में से आउट होने वाले हो, क्योंकि trading स्ट्रिक्टली डिसिप्लिन के साथ ही हो सकती है। तो trading में अगर आप स्टॉप लॉस को पूरी तरह से ओबे नहीं कर रहे, रिस्पेक्ट नहीं कर रहे अपने स्टॉप लॉस को, तो और आप नीचे जब मार्केट गिरी, कोई प्राइस, स्टॉक प्राइस नीचे आ गया और आपका स्टॉप लॉस हिट हो रहा है और आपने एग्जिट नहीं किया, आपने एवरेज कर लिया, तो आप trading नहीं कर रहे हो, आप investment कर रहे हो। और इस सिचुएशन में आपने ना तो कोई fundamental analysis कर रखी है, ना आपकी पोजीशन साइजिंग वगैरह है, आप trading से investment में आ गए तो आपका कैपिटल ब्लॉक हो जाएगा और आप trading से आउट हो जाओगे। तो इसलिए trading को और investment को अलग-अलग रखना। trading में हमेशा आपके पास स्टॉप लॉस और टारगेट, ये दो चीजें होती हैं, स्टॉप लॉस एंड टारगेट, ये दोनों चीजों के साथ ही आप trading करते हो, ठीक है। अब आपने यहाँ टारगेट क्या रखना है, जो इसकी हाइट थी जो पहले ये कर रहा था, साइडवेज मूवमेंट जो दे रहा था, जो इसकी ये हाइट थी between the high and the low, ये जो डिस्टेंस है, इतना ही ऊपर आपने ले लेना है इसका टारगेट, ठीक है। तो वहां पर ये जाएगा, जब वहां हिट होगा आपने एग्जिट कर लेना, ठीक है। नाउ आपका स्टॉप लॉस हिट हो रहा है या आपका टारगेट हिट हो रहा है, जो पहले हिट हो रहा है वहां पे आप एग्जिट कर जाओगे। अब इसमें काफी टाइम भी लग सकता है क्योंकि ये डेली टाइम फ्रेम की बात हो रही है, इसमें आपको छह महीने भी लग सकते हैं, एक साल भी लग सकता है, ठीक है, टाइम लग सकता है। पर आप इसमें कितना रिटर्न अचीव कर लोगे ये डिपेंड करता है यहाँ पर ये कितनी विड्थ है। अगर मान लीजिए ये हंड्रेड परसेंट आपको दे रहा है तो आपको हंड्रेड परसेंट टारगेट भी मिल सकता है। तो आपको यहाँ पर सबसे जरूरी क्या है, स्ट्रेटजी बहुत काम की है, सारे stocks जो है वो ब्रेकआउट देते हैं। ये वाला कॉन्सेप्ट सब में यूज होता है, ये डाउ थ्योरी बेस्ड कॉन्सेप्ट है, सब जगह यूज होता है, सारे stocks में ऐसे होता है। लेकिन आपको stock selection कैसे करनी है ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और stock selection एक्चुअली इतनी मुश्किल है नहीं, stock selection बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई कर दी गई है। कैसे? मार्केट में बहुत सारे ऐसे स्क्रीनर्स हैं जो ये काम हमारे लिए पहले से ही कर रहे हैं। हमने क्या करना है, हमने वो स्टॉक स्क्रीनर जो हैं वो देखने हैं, वहाँ पे stocks की लिस्ट आ जाती है रोज, उन stocks की लिस्ट को हमने चार्ट में देखना है कि हमारे हिसाब से क्या वहाँ ब्रेकआउट आने वाला है, क्या वहाँ पर रीटेस्ट ऑलरेडी हो चुका है, वो सब देख के हमने उसमें एंटर करना है। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले आपको दो चार एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ पास्ट में, और उसके बाद मैं आपको आज की डेट में जो तैयार हैं stocks ब्रेकआउट देने के लिए अकॉर्डिंग टू this strategy वो भी दिखाता हूँ। और फिर मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी कौन सी साइट्स हैं जहां पर ऐसे स्क्रीनर्स मिलते हैं जहां से आप stocks को निकाल सकते हो डेली बेसिस पे, देख सकते हो कौन कौन से stocks हैं जो ऐसी स्ट्रेटजी में ब्रेकआउट देने के लिए तैयार हैं, फिर आप उनमें ट्रेड भी कर सकते हो। तो चलो हम देखते हैं stocks को, पुराने stocks को, दो तीन stocks को देखते हैं जिन stocks में ऐसा ब्रेकआउट हुआ हुआ है। तो हम देखते हैं एग्जाम्पल्स, और सबसे पहले हम देखते हैं हैवल्स का एग्जाम्पल। तो इसमें जब हमने स्टॉक सेलेक्ट किया कि ये ब्रेकआउट के लिए तैयार है, तो हमें कुछ कंडीशंस का ध्यान रखना है। पहली बात तो ये कि जो ये इसमें रेजिस्टेंस को टच करके उसको टेस्ट किया जाता है कि रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहा है कि नहीं, तो एटलीस्ट दो बार ऐसे रेजिस्टेंस को टेस्ट किया हो और वो फेल हुआ हो रेजिस्टेंस टेस्ट, यानी कि वहां रेजिस्टेंस में ब्रेकआउट ना हुआ हो, एटलीस्ट दो बार ऐसे होना चाहिए। अब यहाँ पे देख रहे हो दो बार यहाँ पर एक ही लेवल पर, एक ही लेवल पे दो बार रेजिस्टेंस टेस्ट हुआ है। और मार्केट कैसे मूव कर रही है आप देखो, मार्केट स्विंग में मूव कर रही है, मार्केट एक रेंज के अंदर है, ठीक है, ये रेंज चल रही है, इस रेंज के अंदर मार्केट चल रही है। ये हैवल्स का स्टॉक जो है काफी टाइम से चल रहा है, पिछले एक दो महीने से ये ऐसे ही मूव कर रहा है एक रेंज के अंदर। तो बार बार ये इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है और बार बार ये ब्रेक करके जब कोशिश कर रहा है, ये कोशिश फेल हो रही है। क्यों? यहाँ पर सेलिंग आ रही है, वो सेलिंग वापस से इसको नीचे ले आती है और उसके बाद दोबारा है यहाँ पर सपोर्ट में, ये सपोर्ट बन गई है इसकी, ये सपोर्ट बन गई है, ये रेजिस्टेंस बन गया।
जो सपोर्ट है वो बार बार टेस्ट हो रही है, सपोर्ट में आकर दोबारा से बाइंग आ रही है और वो दोबारा से स्टॉक ऊपर आ रहा है और दोबारा से रेजिस्टेंस को फिर से टेस्ट कर रहा है और रेजिस्टेंस को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। अब यहाँ पर वो ब्रेक नहीं हो पा रहा, पर आप देख रहे हो दो बार रेजिस्टेंस को ब्रेक करने की कोशिश की गई है, ब्रेक नहीं हुआ। थर्ड टाइम जब ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करने की कोशिश करता है तो यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, ठीक है। अब ये जो ब्रेकआउट हुआ इसमें कंफर्मेशन कैसे कैसे आएंगी? पहली कंफर्मेशन तो यही होती है कि यहाँ पर रीटेस्ट हो रहा है कि नहीं। अब यहाँ पर ये जो आप रेड कैंडल देख रहे हो ना, बेसिकली यही रीटेस्ट है। तो अब रीटेस्ट को सबसे सिंपल तरीके से अगर समझना है तो कैसे होगा कि जब भी स्टॉक अपने रेजिस्टेंस को तोड़ता है एक ग्रीन कैंडल बनाता है, ठीक है। उसके बाद वो जो ग्रीन कैंडल बनती है उसके बाद अगर कोई रेड कैंडल बनती है तो दैट मीन्स वो स्टॉक ऊपर जाके नीचे आया, यानी कि वो अपनी जो जो नई बनी हुई सपोर्ट है इसको रीटेस्ट कर रहा है। अब अगर इसने इसको सपोर्ट मान लिया तो इसको वापस ऊपर जाना है, अगर इसने इसको सपोर्ट नहीं माना, इसने अगर यही मान लिया कि ये अभी रेजिस्टेंस ही है तो ये ऊपर नहीं जाएगा, ये वापस नीचे आएगा। तो अब हमें यहाँ पे कैसे पता चल गया, अगर ये सपोर्ट है तो अब इस लेवल को तोड़ के ये ऊपर जाएगा। जब इस लेवल को तोड़ के गया ऊपर और ये अपनी इस रेजिस्टेंस को भी सपोर्ट मान चुका है क्योंकि इससे नीचे नहीं आया, तो इसका मतलब ये काफी चांसेस हैं कि ये रियल ब्रेकआउट है। तो अब यहाँ पर आप देख रहे हो ये यहाँ पे इसको ब्रेक करके ऊपर गया और ये रियल ब्रेकआउट है। अब इसको और कंफर्म करना कैसे है, आपने देखना है वॉल्यूम। अब देखो वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना तेजी से आ रहा है, वॉल्यूम भी बढ़ रहा है। वॉल्यूम में आप ये देख सकते हो कि जो पहले वॉल्यूम था उस वॉल्यूम को भी ब्रेकआउट दिया हो। अब देखो क्योंकि ये जो कैंडल बनी है, जो वॉल्यूम की कैंडल बनी है, ये पूरी की पूरी तो तब बनेगी जब ये भी ग्रीन कैंडल पूरी हो जाएगी, ठीक है। अब ये अगर आप पूरी बनने की वेट करोगे फिर तो आप ट्रेड लेने से रहे, आपको आप काफी कुछ मिस कर दोगे। तो आपने देखना ये है कि आप पहले का वॉल्यूम ब्रेकआउट कहाँ हो रहा है। जब पहले का वॉल्यूम भी ब्रेकआउट हो रहा है, यहाँ पर ये अपना इसको जो रीटेस्ट हुआ उसको भी ब्रेकआउट दे रही है। और एक और चीज देख सकते हो वो है आरएसआई। आरएसआई का लेवल क्या दिखा रहा है, आरएसआई का लेवल जो है वो अपनी रेंज 60 को तोड़ चुका है, ठीक है, 60-70 की रेंज में पहुंच चुका है, जो कि एक बुलिश रेंज है। यानी आरएसआई बता रहा है कि प्राइस जो है काफी फास्ट गेन हो रहा है, प्राइस तेजी से बढ़ रहा है, उसका मोमेंटम है प्राइस में, ठीक है। क्योंकि आरएसआई का बेसिक कॉन्सेप्ट ये होता है बताना कि मार्केट में मोमेंटम कितना है, स्टॉक में मोमेंटम कितना है। मोमेंटम मतलब एक्सेलरेशन कितना दे रहा है, कितना तेजी से निकल रहा है। क्योंकि जब ब्रेकआउट होता है वो तेजी से होता है, क्योंकि उसमें बायर्स ही बायर्स होते हैं, सेलर्स कम होते हैं। सेलर्स तो बेचारे यहाँ पे सेल कर रहे थे, वो कर करके खत्म हो गए, निकल गए, तभी रेजिस्टेंस तोड़ सके हैं, तभी रेजिस्टेंस टूटा और ऊपर गई है मार्केट। तो इसका मतलब यहाँ पर सेलर्स बहुत कम रह गए, बायर्स ज्यादा है। तो बायर्स ज्यादा है इसलिए ऐसी कैंडल बनी है।
ठीक है। तो हमने ये अगर चीज़ें कुछ कॉन्सेप्ट्स जो हैं, आप देखो ये सारे कॉन्सेप्ट्स ऐसा नहीं है कि आपको एक ही बार में समझ तो चाहे आ जाएंगे, जब आप प्रैक्टिस करने जाने हो तो आप प्रैक्टिस के टाइम पे आपको ऐसा है मुश्किल आती है कि आइडेंटिफाई करना कि कहाँ पर एक्चुअली ब्रेकआउट हो रहा है, यहाँ थोड़ी सी दिक्कत आती है। तो हम इसलिए थोड़े से एग्जाम्पल्स लेंगे ताकि आपको आइडेंटिफाई करना भी ईजी हो जाए, रेदर देन कि आप किसी की वेट करो कि कोई आपको बताए कि यहाँ पर ये stocks हैं, ये बाय कर लो, वो सेल कर लो। ये अगर आप सिंपल सा कॉन्सेप्ट याद कर लो, सीख लो, प्रैक्टिस कर लो, पेपर trading करो, आप कुछ महीनों तक पेपर trading करो, अगर आपको पेपर trading करने के बाद आपको प्रैक्टिस काफ़ी अच्छी हो जाएगी, अब वो चार्ट्स देखने आ जाएंगे और आप उन चार्ट्स को रेगुलरली जब आप देखोगे तो आपको बड़े आराम से देखते ही समझ आ जाएगा कि यहाँ पे क्या होने वाला, ब्रेकआउट होने के चांसेस हैं कि नहीं है, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको बताया stocks की हाई प्रोबेबिलिटी होती है ऊपर जाने की, क्योंकि जो stocks परफॉर्म कर रहे हैं उन्होंने ऊपर ही जाना है, सबने पैसा इन्वेस्टर ने वहीं डालना है जो stocks परफॉर्म कर रहे हैं, जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जो अच्छे stocks हैं। देखो अच्छे stocks ढूंढने मुश्किल नहीं होते, आपको पता चल जाएगा कौन सी कंपनीज, आपको फैमिलियरिटी होती है कई बार कुछ कंपनियों से, आपको पता होता है ये कंपनी अच्छी परफॉर्म कर रही है, तो आप अच्छे stocks की लिस्ट बना सकते हो, अपनी एक stocks की लिस्ट, वॉच लिस्ट रख सकते हो और उन्हीं में से ही वो stocks को आप चूज करो जो आपने देखने हैं, जो आपने ट्रेड करने हैं। तो अब हम क्या करते हैं, एक और एग्जांपल देखते हैं पास्ट का जिसमें ये ब्रेकआउट हुआ है सिमिलर सा, तो आइडेंटिफाई करते हैं ब्रेकआउट कैसे हुआ था। तो अब नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, ये टाटा मोटर्स का एग्जांपल है और यहाँ पर देखते हैं कि क्या हुआ था। ये आप देखो कि एक रेजिस्टेंस यहाँ पे टेस्ट हो रहा है और ये रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं कर पाए, फेल हो गया, स्टॉक नीचे आ गया, वापस रेंज के अंदर स्टॉक मूव करने लग गया, फिर दोबारा सेम रेजिस्टेंस ब्रेक करने की कोशिश की है और दोबारा से स्टॉक नीचे आ गया। और थर्ड टाइम जब इसने रेजिस्टेंस ब्रेक करने की कोशिश की तो ये ग्रीन कैंडल के साथ बाहर निकला, थोड़ा सा वॉल्यूम भी देखो अप हुआ, पीछे का वॉल्यूम जो है उस वॉल्यूम में से भी ब्रेकआउट मिला और ये स्टॉक ऊपर गया। और यहाँ आप देखो बहुत अच्छा रीटेस्ट देखने को मिल रहा है। जब ये ऊपर गया उसके बाद दो रेड कैंडल्स बनी है, ठीक है, वापस को नीचे को आया और ये है, ये है रेजिस्टेंस जोन जो कि अब सपोर्ट जोन में कन्वर्ट हो रहा है। आप देखो रेजिस्टेंस में आके वापस से ग्रीन कैंडल बनी और ये जो दोबारा से ग्रीन कैंडल बनी है वॉल्यूम इसमें ऑलमोस्ट सेम ही रहा, लेकिन इस ग्रीन कैंडल को यहाँ पर ग्रीन कैंडल ने इसमें ब्रेकआउट दिया और यहाँ पर आपने एंट्री ले लेनी थी, क्योंकि अब ये कंफर्मेशन आ गई। आपको कौन कौन सी कंफर्मेशन आई है? एक तो कंफर्मेशन आपको ये आ गई है कि रीटेस्ट हो चुका है और रीटेस्ट के बाद ब्रेकआउट हुआ है। दूसरी कंफर्मेशन वॉल्यूम, वॉल्यूम बहुत ज्यादा नहीं आया पर ठीक है, वॉल्यूम पहले से जो एवरेज वॉल्यूम चल रहा था उससे ज्यादा है, ठीक है। और आप देखो आरएसआई, आरएसआई ऑलरेडी हाई चल रहा है, 70 से ऊपर चल रहा है। तो तीन कंडीशंस हैं, तीनों कंडीशंस मीट कर रही हैं। अब यहाँ पर ये ब्रेकआउट का सही टाइम है, आपने एंट्री ले ली, ये अब swing trading के लिए एंट्री ली है। और अब आपका टारगेट क्या था? टारगेट था ये जो जितना इसने ये रेंज बनाई थी उतना ही ऊपर आपका टारगेट है। अब टारगेट आप ये रख सकते हो यहाँ पर ये वाला, और आप इस टारगेट को लेके ट्रेड कर सकते हो। और आप देखोगे कि ये एक दो दिन में ही इसने गैप अप दिया है और ऑलमोस्ट आपका टारगेट अचीव हो गया। और अगर आपने यहाँ पर टारगेट बुक कर लिया, प्रॉफिट बुक कर लिया, तो आप देख रहे हो बहुत आराम से आप बाहर निकल गए हो। आपने इनफैक्ट उसके बाद भी अगर आप ट्रेल करना चाहते हो, स्टॉप लॉस को ट्रेल करके आप थोड़ा और भी प्रॉफिट ले सकते थे। वैसे डिफिकल्ट होता है वो, क्योंकि जब आप swing trading करते हो तो ट्रेल करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बिकॉज अगर आप ट्रेल करते हो तो डेफिनेटली मार्केट तो गैप अप या गैप डाउन कुछ भी हो जाता है, तो उस सिचुएशन में आपका वो ट्रेलिंग काम नहीं करती। तो अगर आपका टारगेट अचीव हो रहा है, इसमें आप टारगेट अपना बुक कर लो, आराम से आपका पैसा बन रहा है तो उसको निकाल लो, पैसा बुक कर लोगे, then only it's the real profit. Otherwise ये नोशनल प्रॉफिट है, वो कभी भी प्लस का माइनस भी हो जाता है। तो आपने ये ध्यान रखना है, आप अपना एक टारगेट जो है बना के उस टारगेट की वेट करो और उस टारगेट पे आप एग्जिट कर जाओ। तो इस तरह से क्या है कि देखो, आप जो trading करोगे, ऐसा नहीं है कि आपके जितने भी आप स्टॉक सिलेक्ट करोगे सब में ही प्रॉफिट होगा, ऐसे होने वाला नहीं है, ठीक है। मेन बात ये होती है कि जो आपका स्टॉप लॉस है वो छोटा होना चाहिए, ठीक है, और आपका टारगेट बड़ा होना चाहिए। तो आपके स्टॉप लॉस हिट होंगे, छोटे स्टॉप लॉस हिट होंगे, टारगेट अचीव होंगे, बड़े होंगे। तो अगर ऐसा भी हो जाए ना कि आधे आपके stocks जो हैं उनमें लॉस हो गया और आधे में प्रॉफिट हो गया, तो भी आपका नेट अच्छा खासा प्रॉफिट बन जाएगा, क्योंकि आपका लॉस जो है उसकी वैल्यू कम है और प्रॉफिट की वैल्यू ज़्यादा है, टारगेट आपके बड़े हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपने स्टॉप लॉस क्या लेना था, आप स्टॉप लॉस जैसे यहाँ पर आपने एंट्री की है तो आप इसी कैंडल का बॉटम आप स्टॉप लॉस ले सकते थे। तो आपका छोटा सा स्टॉप लॉस था, बिकॉज यहाँ पर रीटेस्ट ऑलरेडी हो चुका है और रीटेस्ट के बाद स्टॉक ऊपर जा रहा है, तो आप बहुत ही कंफर्टेबली इस कैंडल का जो लो है आप उसको स्टॉप लॉस ले सकते थे। तो इस तरह से ये एक ट्रेड आप देख रहे हो, काफी इंटरेस्टिंग ट्रेड बना। तो हम आज की डेट में देखते हैं कि आज की डेट में भी मैंने कुछ स्टॉक सिलेक्ट किए हैं जिन स्टॉक में ब्रेकआउट होने के चांसेस बन रहे हैं। तो देखते हैं ये अभी कैसे लग रहे हैं कि इनमें जो ब्रेकआउट हो सकते हैं। आप ऑफकोर्स अगर आप ये वीडियो कुछ दिनों बाद देखोगे तो आप देख सकोगे कि जो मैं बात आज कर रहा हूँ कि इनमें ब्रेकआउट का बन रहा है, तो क्या उनमें सच में ब्रेकआउट हुआ था। तो अगर उनमें ब्रेकआउट होता है, मतलब तीन मैं आपको बता रहा हूँ, तीन में से दो में भी ब्रेकआउट हो जाता है, तो आपको अच्छा कॉन्फिडेंस मिलेगा कि यस ये strategy काम कर रही है। पर मैं आपको एक बात जरूर कहना चाहूँगा कि स्ट्रेटजियाँ काम करने वाली तो बहुत हैं, बात यह है कि आप डिसिप्लिन से उसको कर रहे हो कि नहीं और सही तरह से चला रहे हो कि नहीं, ये चीज़ें जरूरी हैं। और आप पोजीशन साइजिंग जरूर कंट्रोल करो। अगर आपको स्टॉप लॉस से डर लग रहा है, इसका मतलब आपकी पोजीशन साइजिंग सही नहीं है। अगर आपको लॉस से डर लग रहा है, इसका मतलब पोजीशन साइजिंग सही नहीं है। तो आपको अपनी पोजीशन साइजिंग सही करनी है और यही रूट कॉन्सेप्ट है। जो ट्रेडर्स हैं वो यही काम बस सही करते हैं, वो अपनी पोजीशन साइजिंग सही रखते हैं, बाकी और कुछ नहीं है। अगर पोजीशन साइजिंग सही रखते हैं तो वो ट्रेड कॉन्फिडेंटली कर पाते हैं, उनको डर नहीं लगता। और डर नहीं लगेगा तो वो लंबे टाइम पर टारगेट की भी वेट कर पाएंगे। अगर आपको डर लगेगा तो आप टारगेट की वेट भी नहीं कर पाओगे, आपको लगेगा यार थोड़ा सा प्रॉफिट हो रहा है, चलो निकल लेते हैं, कहीं लॉस ना हो जाए, ठीक है। तो लॉस से डरना बंद करना तभी पॉसिबल है अगर लॉस ही कम हो, आपकी कैपिटल के हिसाब से बहुत छोटा परसेंटेज ही होना चाहिए लॉस का, ठीक है। अब हम देखते हैं वो जो नेक्स्ट हमने स्टॉक शॉर्टलिस्ट किए हैं, वो नेक्स्ट देखते हैं कि उनमें ब्रेकआउट कैसा लग रहा है। तो हम देखते हैं आईटीसी का ये आज का चार्ट है, डेली टाइम फ्रेम में ये चार्ट है। देखते हैं इसमें अब क्या हो रहा है। इसमें क्या हो रहा है आप देखो, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस टेस्ट हुआ था, फेल हो गया, सेलिंग आ गई। उसके बाद यहाँ पर रेजिस्टेंस टेस्ट हुआ, फेल हो गया, सेलिंग आ गई और स्टॉक ऑलमोस्ट रेंज के अंदर चल रहा है, ठीक है, साइडवेज मूवमेंट दे रहा है। और अब ये स्टॉक ब्रेकआउट के लिए वापस आया और यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया। रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद ये वापस नीचे आ गया, रीटेस्ट कर रहा है, ठीक है, बिल्कुल एग्जैक्टली वही हो रहा है जो हम कह रहे हैं, ठीक है। अब ये रेजिस्टेंस को रीटेस्ट कर रहा है, ये बेसिकली अब हमारी सपोर्ट बन गई है। अब ये अगर सपोर्ट सच में बन गई है तो ये स्टॉक वापस ऊपर जाएगा, अगर ये सपोर्ट सच में नहीं बनी, अगर ये अभी भी रेजिस्टेंस है तो स्टॉक को वापस नीचे आना है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्या देखना है, ये जो हाई बना है ये हाई ब्रेक होना चाहिए। अगर ये हाई ब्रेक होता है तो इसका मतलब ये रेजिस्टेंस जो ब्रेक हो रहा है ये रियल में हो रहा है, ठीक है, कंफर्मेशन आ रही है। और कंफर्मेशन कहाँ देखनी है, यहाँ पर नेक्स्ट जो कैंडल इसकी बनेगी, अगर वो कैंडल ग्रीन बनती है, अगर वो कैंडल ग्रीन बनती है और बड़ी कैंडल बनती है, ठीक है, बड़ी तो हमें एकदम पता नहीं चलेगा, बस यही पता चल सकता है कि अगर पुरानी कैंडल से बड़ी बन रही है, उस कैंडल से ब्रेकआउट दे रही है, तो भी ये काफ़ी बड़ी बनने जा रही है और काफ़ी बाइंग आ रही है, ठीक है। अब फिर और क्या देखना होगा, R S I, R S I भी देखना होगा कि वापस से ऊपर जा रहा है, ठीक है। ये तीनों कंफर्मेशन आपके पास आ गई, यहाँ से ब्रेकआउट हो गया तो ये बहुत सही एंट्री पॉइंट बन जाएगा आईटीसी स्टॉक में, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर ये वॉच कर सकते हो, देख सकते हो कि किस तरह से यहाँ ब्रेकआउट हो रहा है। तो आई थिंक ये बहुत सिंपल है, बहुत सही तरह समझ आ रहा है और ये इनफैक्ट swing trading की सबसे सिंपल strategy है। जो रेजिस्टेंस के ब्रेक होने पर आपने एंट्री करनी है, रीटेस्ट होने पर एग्जैक्टली आपने एंट्री करनी है। ये अगर आपने समझ लिया, swing trading आपके लिए बहुत सिंपल है। swing trading आप कॉन्टिन्यूसली रेगुलरली कर सकते हो और आज की डेट में तो आप ETFs में भी कर सकते हो, तो आपको डबल बेनिफिट हो जाएगा। stocks में तो फिर भी ये रिस्क रहता है कि कभी 10-20% का गैप डाउन हो सकता है, कोई बहुत बड़ी न्यूज़ आ सकती है, पर ETFs में ऐसा भी नहीं होता। तो ETFs में यह है कि थोड़े से आपको प्रॉफिट उतने ज़्यादा फास्ट शायद ना मिले कुछ ETFs में, हालांकि कुछ ऐसे ETFs भी हैं जो बहुत अच्छा रिटर्न देते हैं, पर कुछ सिलेक्टेड ETFs वगैरह जो बहुत जेनेरिक इंडेक्सेस हैं, जो मेन इंडेक्स के ऊपर बेस्ड ETFs हैं, वहाँ हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट ना भी मिले, पर आप उसमें ज़्यादा सेफ तरह से trading कर सकते हो और ये इस तरह से swing trading करके आप उसमें अच्छा पैसा भी बना सकते हो, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा नेक्स्ट स्टॉक जो है इंडियन बैंक। तो इसमें देखते हैं, यहाँ पर आप अगेन देखो बिल्कुल वैसा ही चार्ट बन रहा है। ये रेजिस्टेंस यहाँ पे आके रेजिस्टेंस ब्रेक होने की कोशिश हो रही है, नहीं हो पाई, फेल हो गया, वापस स्टॉक नीचे आ गया, रेंज बाउंड रह रहा है, फिर दोबारा से यहाँ पे रेजिस्टेंस टेस्ट हो रही है और ये अगेन जब टेस्ट होती है तो ये फिर दोबारा फेल हो गया रेजिस्टेंस टेस्ट और सेलिंग दोबारा से आ गई। और उसके बाद आप देख रहे हो ये स्विंग सा हुआ है, पर उसके बाद फिर वापस ये अभी रेजिस्टेंस पे वापस आ चुका है और यहाँ आके इसने फिर रेजिस्टेंस ब्रेक करने की कोशिश की है और साथ में एक रेड कैंडल बनी है, यहाँ पर रीटेस्ट हो रहा है, यहाँ पर ये जोन रीटेस्ट हो रहा है। अब एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आप जो ये हम हॉरिजॉन्टल लाइन जैसे मैंने बनाई है, जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस की जो हम लाइन बनाते हैं, ये लाइन जो है एग्जैक्टली बेसिकली ये सिंपल लाइन नहीं होती है, ये एक जोन होता है, ठीक है। तो आप मान लो कोई बंदा ये लाइन यहाँ बनाएगा, कोई इसको यहाँ बनाएगा, कोई यहाँ बनाएगा, तो ये एक जोन है।
इस जोन को ये ब्रेक कर रहा है, ये एक रेजिस्टेंस का जोन है। तो ये रेजिस्टेंस का जोन अगर यहाँ पर ब्रेक होता है, एक नेक्स्ट ग्रीन कैंडल बनती है जो इसको ब्रेक करती है, तो इसका मतलब रीटेस्ट जो है वो कंप्लीट हो गया और अब ये स्टॉक ब्रेकआउट के लिए रेडी है। और बाकी कंफर्मेशन आपको मिल जाएगी अगर यहाँ पर ग्रीन कैंडल बनती है, वॉल्यूम की कैंडल बड़ी सी बनती है और साथ में आरएसआई ऊपर को जाता है तो आपको कंफर्मेशन मिल जाएगी। तो ये आप देख सकते हो आने वाले दिनों में कि कैसे हो रहा है, इसमें ट्रेड हो रहा है, इसमें ब्रेकआउट हो रहा है कि नहीं हो रहा, ठीक है। तो अब हम लास्ट में देखते हैं उषा मार्ट का जो स्टॉक है उसमें देखते हैं, उसमें भी ब्रेकआउट के लिए रेडी है, इस तरह का ही सीन बन रहा है, तो देखते हैं उसका चार्ट। सो ये नेक्स्ट एग्जांपल भी अब देखते हैं। यहाँ पर आप देखो अगेन बहुत ही इंटरेस्टिंग चार्ट बन रहा है, बहुत ही सिंपल है और हमें जैसा हम चीजें डिस्कस कर रहे हैं बिल्कुल वैसा ही चार्ट बन रहा है। तो यहाँ पर देखो आप क्या हुआ, आके रेजिस्टेंस ब्रेक होने की कोशिश की, वापस नीचे आया, स्विंग आया, उसके बाद दोबारा रेजिस्टेंस को टेस्ट कर रहे हैं, फिर वो फेल हो गया, फिर अब यहाँ आके दोबारा से रेजिस्टेंस टेस्ट हो रहा है, देख रहे हैं आप। और ये बहुत ही बड़ा हाई बनाया, बहुत कोशिश अच्छी थी। और इसके बाद अब नेक्स्ट हमने देखना है रीटेस्ट होता है, क्या यहाँ पर रेड कैंडल बनती है, अगर रेड कैंडल बनती है तो क्या फिर उसके बाद ब्रेकआउट होता है रीटेस्ट के बाद। और आप देख रहे हो यहाँ पे साथ में कोशिश बहुत अच्छी चल रही है, वॉल्यूम भी बहुत अच्छा आया, इस कैंडल में बहुत अच्छा वॉल्यूम आया और साथ में आरएसआई भी ऊपर को जा रहा है, 60 ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है और आरएसआई भी ऊपर जा रहा है, तो सारी कंफर्मेशन आ रही हैं। अब काफी चांसेस है कि यहाँ ब्रेकआउट हो। अब देखो ये भी हो सकता है कि यहाँ रीटेस्ट ना हो, सीधा ही ब्रेकआउट हो जाए। अगर सीधा ब्रेकआउट हो जाता है, आप मिस कर देते हो ब्रेकआउट क्योंकि उसमें रीटेस्ट नहीं हुआ, तो डोंट वरी, बहुत सारे stocks मिलते हैं Screener में, बहुत सारे ऐसे stocks आएंगे जहां पर बिल्कुल ऐसा ही सीन बन रहा है, ऐसा ही चार्ट बन रहा है, साइडवेज हो रही है और ब्रेकआउट होने वाला है, तो आपको कोई ऐसा नहीं अपॉर्चुनिटीज खत्म हो जाएंगी। देखो एक चीज अगर हमने strategy में डाल दी कि रीटेस्ट देखना जरूरी है, वो जरूरी है, क्योंकि अगर आप नहीं देखते तो बहुत सारे आपको फेल्ड ऐसे भी बहुत सारे ब्रेकआउट्स मिलेंगे और जिनमें आप एंट्री कर सकते हो और उसके बाद आपके स्टॉप लॉस हिट हो जाएंगे। तो इसलिए जो आपके स्टॉप लॉस हिट होने का रिस्क कम करना है उसके लिए हमने रीटेस्ट का भी फीचर उसमें ऐड किया हुआ है, रीटेस्ट के साथ कंफर्मेशन हो जाती है, ठीक है। और रीटेस्ट में ये कंफर्म हो जाता है कि ये सपोर्ट पक्का बन गया, कहीं जो ये रेजिस्टेंस था ना, ये रेजिस्टेंस अब सपोर्ट बन गया, क्योंकि रेजिस्टेंस जब ब्रेक हो गया तो वो न्यू सपोर्ट बन जाती है, ठीक है। और वो सपोर्ट पक्की होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि वो सपोर्ट अभी टूट जाएगी। अगर सपोर्ट अभी टूट जाएगी तो स्टॉक ऊपर नहीं जा सकता, स्टॉक वापस से नीचे गिर जाएगा। तो ये टेस्ट करना जरूरी है कि ये सपोर्ट है कि नहीं। वो टेस्ट कैसे होती है, अगर ये रेड कैंडल बनती है तो वापस से वो रेड कैंडल तोड़ के दोबारा उसके हाई को ब्रेक करके ऊपर अगर गया तो इसका मतलब क्लियर हो जाता है कि वहां पर एक्चुअल ब्रेकआउट आ रहा है और सच में जो सपोर्ट है वो स्ट्रांग हो गया है, रेजिस्टेंस जो है वो रियली सपोर्ट में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। अब लास्ट बट नॉट लीस्ट, जो चीज़ सबसे ज़रूरी है, जो सबको चाहिए, सबसे पहली चीज़ चाहिए कि भाई stocks कैसे सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ तो इतने सारे stocks हैं, हमें कौन सा पता चलेगा कौन से स्टॉक में ऐसा चार्ट बन रहा है, ठीक है। तो मैंने कुछ ऐसे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में भी दे रखे हैं, मैंने ऐसे कुछ साइट्स निकाली हैं जो ऑलरेडी अवेलेबल हैं, जैसे चार्ट लिंक हो गया, स्क्रीनर हो गया। ऐसी कुछ साइट्स आपको ऑलरेडी ऐसे स्क्रीनर्स प्रोवाइड करके दे रही हैं जहाँ पर आप डेली बेसिस में देख सकते हो कि कौन से stocks जो हैं उनमें ब्रेकआउट हो रहे हैं। ठीक है, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ ऐसी कौन कौन सी साइट्स हैं उन्होंने खोल के यहाँ पे रखी हुई हैं, वो आपको दिखा देता हूँ ताकि आप एक्चुअली आप कम से कम ये स्टार्ट कर सकते हो कि आने वाले दिनों में आप उन जो ये साइट्स हैं उनमें से stocks को निकाल के उनके चार्ट्स देखने शुरू करो। trading चाहे मत करो, आप एक दो महीने trading मत करो, आप सिर्फ चार्ट्स देख लो और चार्ट देखो कि क्या ऐसा चार्ट बन रहा है और आप उनको नोट डाउन कर लो, अपनी वॉच लिस्ट में लिख लो कि ये वाला स्टॉक है जिसमें ब्रेकडाउन होने वाला है अकॉर्डिंग टू this strategy, वहाँ पे ब्रेकडाउन होने वाला है। तो आपने क्या करना है, आप एक रिमाइंडर लगा लो, रोज आपने तीन बजे देखना है क्या उसमें ब्रेकआउट हुआ, और आप एक डायरी बना लो जिसमें आप लिखो कि आपने ये एक स्टॉक सेलेक्ट किया था जिसका यहाँ ब्रेकआउट होना था, वहाँ ब्रेकआउट हुआ। फिर आप उसका टारगेट जो है वो उसके हिसाब से कैलकुलेट कर लो जैसे मैंने आपको बताया, और आप देखो कि उसका टारगेट आ रहा है। आप अगर ऐसे trading करते हो आप रियल गुड ट्रेडर बन सकते हो बिना पैसे लगाए। और पैसे आप तब लगाओगे जब आप ट्रेडर गुड ट्रेडर बन जाओगे, जब आप सीख जाओगे तब तो पैसे लगा ही सकते हो। पहले आप सीख लो, और सीखने का सबसे बेस्ट तरीका यही है, स्ट्रेटजी बहुत सिंपल है ये और लॉन्ग टर्म के लिए बहुत चलने वाली है, और swing trading के लिए सबसे बेस्ट सबसे सिंपल स्ट्रेटजी यही है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे वो लिंक्स हैं, वो मैं आपको दिखा देता हूँ लास्ट में वीडियो खत्म करने से पहले, ताकि आपको सारी की सारी जो रेसिपी है, जो इसको trading करने के लिए, swing trading करने के लिए जो सारी रेसिपी चाहिए वो कंप्लीट हो जाए। तो अब हम देख रहे हैं ये कुछ साइट्स हैं जहां पर आप देख सकते हो, जैसे ये स्क्रीनर डॉट इन है, ये लिंक सारे मैंने शेयर कर रखे हैं डिस्क्रिप्शन में, तो आप देख सकते हो इसमें stocks की लिस्ट आ रही है जो stocks ऑलरेडी अपने रेजिस्टेंस के पास हैं और ब्रेकआउट दे रहे हैं। पर इनमें ऑफ कोर्स ये नहीं हमें पता कि इनमें पहले दो रेजिस्टेंस जो ऐसे हैं वो फेल हो चुके हैं कि नहीं, वो आपको चार्ट खोल के दिखेंगे। तो आपको ये चार्ट खोल के देखने पड़ेंगे। एक बार आप देखोगे तो रोज रोज ये सारे चेंज नहीं हो जाएंगे, आपके पास कलेक्शन हो जाएगी, आप अपनी वॉच लिस्ट बना सकते हो उस तरह से। ये और है यहाँ पर, ये आप देख रहे हो चार्ट लिंक की साइट है, इसमें स्टॉक मैंने आईटीसी यहीं से सिलेक्ट किया, आप देखो आईटीसी लिमिटेड लिखा हुआ है और आईटीसी बिल्कुल वैसा ही बना रहा है जैसे हमने स्ट्रेटजी में सोचा है। ठीक है, तो आप यहाँ से भी देख सकते हो, यहाँ पर आपके पास ईटीएफ्स भी हैं, आप ईटीएफ्स भी देख सकते हो, कुछ ईटीएफ्स लिखे हुए हैं निफ्टी बीस वगैरह, तो आप वो भी देख सकते हो। और, और इसके अलावा देखो यहाँ पर ये है साइट चार्ट लिंक का एक और लिंक है, stocks near resistance level bullish, तो यहाँ से भी आप देख सकते हो stocks की लिस्ट है, कौन कौन से stocks हैं जो ऐसे चार्ट बना रहे हैं। अब आपको देखना पड़ेगा चार्ट खोल के कि क्या ये सच में बना रहे हैं। तो एक हेल्प यहाँ पे बस ये हो जाती है कि पाँच हज़ार stocks हैं और आपके पास सिर्फ फिफ्टी या हंड्रेड इतने ही stocks रह जाते हैं देखने वाले। वो भी ऐसा नहीं कि रोज आपको फिफ्टी या हंड्रेड ही देखने हैं, आज आपने फिफ्टी या हंड्रेड देख लिए, कल दो तीन उसमें ऐड हो जाएंगे। ठीक है, और एक और है, ये है Market screener dot com, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि कौन से ऐसे stocks हैं जो क्लोज टू रेजिस्टेंस है, ठीक है, जो रेजिस्टेंस के अपने पास आ चुके हैं वो आप देख सकते हो, ताकि आप चार्ट देख के आपको क्लियर हो जाए। और आई होप दोस्तों आपको इस वीडियो से सीखने को कुछ मिला होगा और I am sure कि आप पेपर trading से स्टार्ट करोगे, पोजीशन साइजिंग का ध्यान रखोगे और जब तक आप एक गुड और एक्सपर्ट ट्रेडर नहीं बन जाते तब तक आप अपना पैसा लगाना इसमें शुरू नहीं करोगे। और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और मिलते हैं हम इस तरह के एक और वीडियो में। जय हिंद।